अगर आप चंडिगड की सड़कों पर वहां चलाते हैं तो जड़ा सामभल कर चलाएं चंडिगड में बढ़ते ट्राफिक को लेकर नए नियमों को लागू किया जा रहा है अब वहां चलाते समय चंडिगड में सड़क किनारे मुबाइल पर बात करना सड़क किनारे प्रिक एंड ड्रॉप करना और रेड लाइट पर अपने बाई और सिलिप रोड को ब्लॉक करना आपको पड़ सकता है महगा अगर आप इन नए रूलों को तोड़ते हैं तो आपको शुरुवात के पहले चलान में पांसो रुपे और जब आप यही नियम दुबारा तोड़ेंगे तो यह जुर्माना दुगना हो सकता है चंडिगड ट्रैफिक पुलीस SSP सशांग आनन ने चंडिगड में इन नियमों की जागरुकता को लेकर अलग-अलग जगाओं पर जा जाकर उन्होंने जागरुकता अभ्यान चलाए अब देखना यह होगा कि जो उनके द्वारा चलाए गए जागरुकता भ्यान है वो कहां तक लोगों को इनफॉर्म कर पाते हैैं और लोगों को इन नियमों के बारे में कहां तक जानकारी प्राप्थ हो सकती है इसी मुद्दे को लेकर अर्थ परकास के समवादाता ने लोगों से जानकारी ली और लोगों से बात की कि क्या वो इन ने नियमों को जानते हैं आईए आपको दिखाते हैं कि क्या लोगों की प्रतिक्रिया रही मेरे निजरी से यह रूल बहुत ही अच्छे निकाले गए हैं पिक एंड रॉप जो पीछे ट्राफिक हो जाता है और जो ड्रैवर है वो सिर्फ अपनी कस्टमर के साथ ही बात करता है पीछे ट्राफिक हो जाता है बहुत जारा जिसमें आम पबली को बहुत ज्यादा निकलने में बहुत मुश्किल होती है कि जो मद्य मार गया है या दक्षिन मार गया जो भी है उनसे जो रास्ते में जो भी अर्चने नहीं आएंगे फर्स्ट आफ आफ एंबुलंस हम आप देखते हो कभी भी ट्रैफिक होता है तो एंबुलंस को निकलने में बहुत दिक्कत होती है अगर पेशन्ट ज्यादा सीरिस हो तो रास्ते में एक्स्पायर हो जाता है तो यह जो रूल है बहुत ही बैस्ट निकाला गया है यह आम पब्ली के लिए ही फैदेमंद है उसका बेनिफिट यह है कि अगर आप एक लेन में चलोगे तो ट्रैफिक नहीं होगा जब एक लेन चलती है तो वो स्टॉप हो जाती तो लोग कैते है कि हम दूसी लेन होता ले दूसरी लेन से जो वन वे उसमें आने में दिक्कत हो जाती है और जिसमें जयाम बहुत ज़ादया लगते है ट्रैफिक हो जाता है इस वजए से यह भी रूल जो ओवर स्पीड हो जाते हैं लोग तो उसकी वज़ा से एक्सिदेंट्स होते हैं यह बहुत अच्छा रूल निकाला है इनोंने मैं तो इस रूल से बहुत सैटिस्वाइड हूँ कि एक तो ट्रैफिक कम होगा और दूसरा कि जो लोग इसका कई लोग तो विरोध भी करेंगी यह यह रूल नहीं होना चाहिए तो इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा आम पबलीक को शोमीन मैं नहीं में किसी सवारी को चोड़ना या पकड़ना बड़ी समस्या कड़ी हो जाएगी उसको किस तरह host लिइसकी हां उसको गाड़ी को कहा रुप मुठों करो नहीं सकते कई पर आपकर आज सुनने से बड़ी प्रोवलम हो जागी है तो मुश्किल हो जागी बिल्कुल जो नियम है वाक्षी वो ठीक है तकरीबन एकदम तो फोलो कोई भी नहीं कर सकता है अर्थप्रकाश के माद्यम से आपको सुझेशन हो आपको ताकि चंडी के ट्रैफिक पुलिस तक आपका स्वे अगर कोई ऐसी वेत्री हो जाए हम कपनी कहीं गाड़ी का ऐसा कोई रोकने को बस टॉपी या कोई चो स्टैंड बनाया जा कहीं रोक करके हम अपना कुछ काम कर सकते या सवारी चोड़ जकते अपनी गाड़ी भी खराब हो जकते उसको भी देख सकते हैं तो ऐसा कुछ लेके आ रहे हैं इनके रारे में जैसे अभी इनोंने इतना अवेरनेस की नहीं है जैसे कह modern रोक रहे हैं तो इसके बारे में वो बता रहे हैं पहले बटámra कि साथमें बी गाट रहե हैं देखो स्पीडो मीटर का थो चलो ऐसा है कि स्पीड तो चलो लिमिट में ही रखनी न अभी ने लगा भी थी है क्योंकि हर जगा तो पुलिस कड़ी रह नहीं सकती है बटी है कि चलो स्पीड लिमिट भी इनको जैसे में जो हाइवे उस पे तोड़ी इंक्रीज करनी जाहिए कि जैसे इन्होंने गाड़ी की 50 रखी है पहले 60 होती थी और बाइक की इन्होंने 40 कर अब दें कि यहां पर एक लाइन स्पेशल लगा दो क्योंकि जो फॉन फोन नहीं करें और था तो इसमें थोड़ा साइप्टेशिट करता हूं कि चलो ठीक है यह होना चाहिए स्पीड लिमिट थोड़ी कम करके चलनी चाहिए क्योंकि एक्सेडंट पगहरा है जो है आज के जैसे मेंशन कर दिया कि जैसे बस्टेंड पे या कहीं पे जो इनको थोड़ा देखना चाहिए कि सुआरी जो जैसे हम ओला उबर करते हैं उनको प्रॉपर लोकेशन नहीं पता होती है तो हम पॉंड करके उनको कभी-कभी पूछ लेते हैं कि कहां पे आना है तो हम वहां पे चले जाते हैं अगर इस बात को चलान लग पड़े करने तो इस पर गल्त बात है जो आगे जीरुपूर से आगे लाइट ने पढ़ती है वहां पे भी इनों स्पीडो मीटर बगएरा लगाएं वो चेक करें जैसे ग्रीन लाइट आगे आपकी गाड़ी निकल रही है अगर लाइट ग्रीन है तो उसका ठीक है आपको चलान नहीं अगर रेड लाइट में वो आ गया तो आपका चलान आउटोमेटिक आपके घर पहुंच जाएगा कानून वो बने जिससे जन्ता को सुभूदियत भी हो और जन्ता के लिए बैनिफिशल भी हो उसके फैल्स है में इसके कुछ करना ज़िए肉ा प्राइट मैं कराना जैने जिसे में अपनी जाइडे कर के बात कर सकते हैं किस था प regen सब्सक्राइब करें ना अब करेंगे कोई पता नहीं था भी रूल भी लागू होएंगे देखो जी उसके लिए तो हम कहने सकते भी तो जो भी गलती करेगा तो स्पीड मीटर पे तो जो स्पीड पे गाड़ी जाएगी ओपर स्पीड उसका तो होगा अच्छ ना चलिए होएगा तो आपने देखा कि चंडिगड की पब्लिक की क्या राय थी और किस हद तक कितना ये रूल सही रहेंगे पब्लिक के लिए ये आपने जाना मैं राहुलतिवारी अर्थपरकाश न्यूस चंडिगड ताजा अपडेट्स के लिए अर्थपरकाश टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें